नमस्कार दोस्तों, आज से हम लोग एक नई सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं। हिस्ट्री की जो है एक नई सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं। अगर आप लोग जो है अभी तक हिस्ट्री के बारे में या इतिहास के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं तो यह वीडियो जो है आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। ठीक है दोस्तों, मैं आप लोगों को जो है इसमें वन बाय वन करके जो है पीपीटी से जो है पढ़ाऊँगा। ठीक है, पावर पॉइंट से जो है पढ़ाऊँगा, आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों के लिए जो है सबके लिए इम्पोर्टेंट हो सक, होगा। ठीक है, जैसे आप लोग एसएससी की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, CHSL, MTS, GD, ठीक है, और रेलवे, अगर आप लोग इन सभी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए जो है बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है। ठीक है, तो अधिक जानकारी के लिए जो है आप लोग बने रहिए हमारे साथ में। आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बता ही दिया है कि ये जो है किस किस एग्ज़ाम के लिए जो है इम्पोर्टेंट होने वाला है। ठीक है दोस्तों, अगर आप लोगों ने इसके पहले हिस्ट्री पढ़ा पढ़ा है तो भी कोई दिक्कत नहीं, आप इसको देख सकते हैं। आप लोगों को खुद ही लगेगा कि मुझे जो है इसमें कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज जो है मिल रहा है। ठीक है दोस्तों, तो आइए आगे बढ़ते हैं। ठीक है दोस्तों, ये जो है आप लोगों का सीरीज जो है ये सभी लोगों के लिए है, जीरो से हीरो तक के लिए। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। इसमें दोस्तों हम लोग जो है पढ़ेंगे हम लोगों का जो इतिहास है, हम लोगों के देश का जो इतिहास है वो 2350 बीसी से 2021 एडी तक, मतलब अभी तक का है। ठीक है दोस्तों, तो मैं पहले आप लोगों को बता दूं कि बीसी का मतलब क्या होता है और एडी का मतलब क्या होता है। तो दोस्तों बीसी का मतलब जो होता है बिफोर क्राइस्ट होता है। ठीक है, बिफोर क्राइस्ट का मतलब होता है दोस्तों ईसा पूर्व। ठीक है, ईसा पूर्व, ईसा पूर्व। ठीक है दोस्तों, ईसा पूर्व होता है। और एडी का मतलब होता है दोस्तों एनो डोमिनी। ठीक है, एनो डोमिनी, ठीक है, जिसका मतलब होता है दोस्तों ईस्वी, ठीक है, जिसका मतलब होता है ईस्वी, ठीक है। तो हम लोग इस तरीके से जो है पढ़ेंगे दोस्तों, ठीक है। अच्छा, अब आप लोग पूछेंगे कि ये जो है ईसा पूर्व और ये एनो डोमिनी या ईस्वी जो है किसके नाम पर है, तो दोस्तों ये हम लोगों के जो है क्रिश्चियन धर्म के जो है, ईसाई धर्म के जो है एक संस्थापक थे, ईसाई धर्म के एक देवता थे, जिनके नाम पर जो है ये ईसा पूर्व या ईस्वी जो है रखा गया है। तो आप लोग कहेंगे दोस्तों कि और किसी, किसी और के नाम पर क्यों नहीं रखा गया, केवल इन्हीं के नाम पर क्यों रखा गया? तो ऐसा इसलिए है दोस्तों कि जो हम लोग कैलेंडर यूज करते हैं, जिस कैलेंडर का हम लोग अभी तक यूज कर रहे हैं, जिसके हिसाब से आज 2021 चल रहा है ईस्वी, वो दोस्तों उस कैलेंडर का नाम है ग्रेगोरियन, ठीक है, ग्रेगोरियन, ग्रेगोरियन कैलेंडर उस कैलेंडर का नाम है दोस्तों, जो एक क्रिश्चियन कैलेंडर है जो पूरी दुनिया में सबसे अधिक जो है प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो इसी वजह से जो है हम लोग जो है ईस्वी और ईसा पूर्व का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो आइए हम लोग जो है आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो 2350 बीसी से 2021 एडी तक, ठीक है। और ये बीच वाला जो हम लोग का समय है दोस्तों, इसको हम लोग कहते हैं birth of Christ. Birth of Christ का मतलब होता है दोस्तों ईसा मसीह का जन्म, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों हम लोगों के, हम लोगों के देश का इतिहास जो है कितना पुराना हो गया, यहाँ से हम लोग देख सकते हैं। 2350 से 2021 जोड़ते हैं तो हम लोगों को यहाँ से मिलेगा 4371 वर्ष, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ समझ पा रहे हैं कि हम लोगों के देश का इतिहास जो है दोस्तों वो 4371 वर्ष का है, ठीक है, जिसका हम लोगों के पास पूरा सबूत है, पूरा प्रूफ है, ठीक है, जिसको कोई झुठला नहीं सकता है, ठीक है। तो इसी, इसी के बारे में हम लोग जो है आगे बढ़ते हैं और पढ़ेंगे, ठीक है। आइए देखते हैं। तो दोस्तों ये जो है हम लोगों का पूरा इतिहास है जिसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो ये जो 2350 बीसी से मतलब ईसा पूर्व से 750 ईस्वी, ठीक है, एडी, ठीक है, 2350 ईसा पूर्व, ईसा पूर्व से, ठीक है, 750 ईस्वी, ईस्वी तक का जो समय है दोस्तों, इसको हम लोग कहते हैं प्राचीन भारत, ठीक है, प्राचीन भारत, ठीक है दोस्तों। इतने इतने वर्षों को जो है हम लोग जो है, इतने वर्ष वर्षों के इतिहास को जो है हम लोग प्राचीन भारत का इतिहास कहते हैं, ठीक है। ये हम लोगों का हुआ प्राचीन भारत, ठीक है दोस्तों। इसके बाद में ये जो 750 एडी से 1757 एडी है, मतलब 750 ईस्वी से जो है 1757 ईस्वी है, इसको हम लोग दोस्तों बोलते हैं मध्यकालीन, ठीक है, मध्यकालीन, मध्यकालीन भारत, ठीक है दोस्तों, मध्यकालीन भारत, इसको हम लोग जो बोलते हैं मिडाइवल इंडिया, ठीक है, मिडाइवल इंडिया, ठीक है। और इसको हम लोग बोलते हैं एनिसेंट, ठीक है, एनिसेंट इंडिया, ठीक है, ठीक है दोस्तों, इसको हम लोग जो है बोलेंगे मध्यकालीन भारत, ठीक। और आगे हम लोग देखते हैं ये जो 1757 एडी से 1947 एडी है, मतलब 1757 ईस्वी से 1947 ईस्वी तक का इतिहास है दोस्तों, इसको हम लोग बोलते हैं आधुनिक भारत, ठीक है, आधुनिक भारत, मॉडर्न इंडिया, ठीक है, ठीक है दोस्तों, इसको हम लोग बोलते हैं आधुनिक भारत, ठीक है। तो दोस्तों हम लोग के दो देश का जो इतिहास है इसमें सबसे बुरा समय जो है हम लोगों का क्या था, मॉडर्न इंडिया का था, ठीक है। आधुनिक भारत का सबसे खराब समय हम लोगों का था, ठीक है। इस तरीके से हम लोग जो है अपने देश का इतिहास पढ़ेंगे और आप लोगों को कोई भी डाउट नहीं होगा, थोड़ा सा भी डाउट नहीं होगा। जिस तरीके से आप लोग देख रहे हैं मैं आप लोगों को किस तरीके से सन वाइज जो है पढ़ा रहा हूँ, आप लोगों को पता चलेगा, ये थोड़ा सा भी डाउट नहीं रहेगा कि ये कहाँ से उठा के ले आए हैं, कहाँ का पढ़ा रहे हैं, ठीक है दोस्तों। आइए हम लोग जो है आगे बढ़ते हैं, ठीक। तो दोस्तों हम लोग जो है आज पढ़ेंगे जिसके बारे में, वो हम लोगों का जो है 2350 बीसी से 1750 बीसी, 2350 बीसी मतलब 2350 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व, ठीक है। यही हम लोगों का जो है इतिहास है दोस्तों, शुरुआत का, सबसे स्टार्टिंग का, जिसमें हम लोग पढ़ते हैं सिंधु घाटी की सभ्यता, ठीक है, सिंधु घाटी की सभ्यता, ठीक है। यहाँ हम लोग पढ़ते हैं सिंधु घाटी की सभ्यता, ठीक है। और इसी सिंधु घाटी की सभ्यता, सिंधु एक नदी थी दोस्तों, जिसकी वजह से जो है इसको हम लोग कहते हैं सिंधु घाटी की सभ्यता। और इसी सिंधु नदी के नाम से ही दोस्तों हम लोगों के नाम को लोग कहते हैं हिंदू, ठीक है। सिंधु के नाम से ही हिंदू पड़ा था, ठीक है। लेकिन दोस्तों उस समय जो है हिंदू कोई जो है रिलीजन नहीं था, कोई धर्म नहीं था।
हिंदू जो है एक सभ्यता थी, ठीक है। सिंधु एक सभ्यता थी, मतलब हिंदू एक सभ्यता थी। ये जो है बाद में कुछ लोगों ने, कुछ बुद्धिमान लोगों ने जो है इसको एक धर्म बना दिया, ठीक है। ये उस समय हम लोगों के लिए जो है धर्म नहीं था, ये एक केवल सभ्यता मात्र थी, ठीक है दोस्तों। उसके बाद में ये जो बीच का समय है दोस्तों, यहाँ पर जो है कुछ भी नहीं हुआ था, ठीक है। पहले हम लोग देखिए, अभी हम यहाँ से पढ़ा रहे हैं, ठीक है। अभी जैसा कि मैंने बताया है एनिशियंट हिस्ट्री, ठीक है, एनिशियंट इंडिया मतलब कि प्राचीन इतिहास पढ़ा रहे हैं, ठीक है। अभी यहाँ तक के बारे में पढ़ाएंगे, आज हम लोग केवल इतना ही पढ़ेंगे, ठीक है। और इसको जो है इसके आगे जो है हम लोग धीरे धीरे आगे पढ़ेंगे, ठीक। और ये जो बीच वाला समय है दोस्तों, ये जो बीच वाला समय है, ये जो बीच वाला समय है दोस्तों, यहाँ पर कुछ नहीं हुआ था। मतलब कि इतने समय में जो है, जो ये 1750 बीसी है दोस्तों, इस समय हम लोगों का जो है सिंधु घाटी की सभ्यता जो है नष्ट हो गई थी, मतलब वहाँ के लोग जो है नहीं बचे थे, ठीक है दोस्तों। तो उसके बाद में इस, इस बीच वाले समय में जो है कुछ भी नहीं हुआ था। उसके बाद में 1500 बीसी से 600 बीसी के बीच में जो है आर्य लोग आए थे, ठीक है। आर्यों का आगमन हुआ था, ठीक है। आर्यंस एज इसको कहते हैं, ठीक है। आर्यंस हिस्ट्री इसको कहते हैं, ठीक है। जब आर्य लोग आए थे अपने देश में, तो इसके बारे में हम लोग यहाँ पढ़ेंगे, ठीक है। तो आइए हम लोग जो है आगे बढ़ते हैं, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों आप लोग कहेंगे कि सर जो है ये सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, ये जो अपनी सभ्यता है सिंधु घाटी की सभ्यता है दोस्तों, इसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं, तो क्या उस समय जो है दुनिया में और लोग नहीं रहते थे या दुनिया में और सभ्यताएं नहीं थीं? तो मैं कहूँगा दोस्तों कि उस समय जो है दुनिया में लोग रहते थे, मतलब उस समय दुनिया में कुछ और भी सभ्यताएं थीं, जो ये फेमस सभ्यताएं थोड़ा सा ये हैं, ठीक है। एक मिस्र की सभ्यता थी, एक चीनी सभ्यता थी, मतलब चीन की सभ्यता, और एक थी ये मेसोपोटामिया की सभ्यता, ठीक है। तो ये सभ्यताएं भी जो है हम लोगों के दुनिया में उस समय थी। लेकिन दोस्तों सबसे डेवलप्ड जो है, सबसे अच्छी सभ्यता जो है, सबसे आगे बढ़ी हुई सभ्यता जो थी दोस्तों, ये थी हम लोगों की सिंधु घाटी की सभ्यता, ठीक है। तो ये सिंधु घाटी की सभ्यता जो है ये हमारी है, मतलब इंडियन है, इसीलिए हम लोग इंडियन हैं, तो इसी को हम लोग जो है आज पढ़ेंगे, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ जो है अब हम लोग पढ़ेंगे सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में, ठीक है दोस्तों, सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में, ठीक। तो ये सिंधु घाटी की सभ्यता जो है दोस्तों, हम लोगों की है, उस समय क्या हुआ था, सिंधु घाटी की सभ्यता को जो है हड़प्पा संस्कृत भी कहा जाता है। देखिए एक चीज़ मैं आप लोगों को और बता दूं, ये जितनी भी जितने भी हड़प्पा, मोहनजोदड़ो या ये सब जो है नाम है, जितनी भी साइटें खोजी गई हैं दोस्तों, इनका नाम तो हम लोग जो है बाद में रखे हैं। मतलब कि ये हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, ये कालीबंगा, ये सब जो है इसका नाम जो है हम लोग बाद में रखे हैं। इन सभी को एक में मिलाकर सबसे पहले जो है हम लोग सिंधु घाटी की सभ्यता ही कहते थे, ठीक है। तो इसको हम लोग पहले शुरुआत में जो है सिंधु घाटी की सभ्यता के नाम से ही पढ़ेंगे, ठीक है। तो दोस्तों सिंधु घाटी की सभ्यता जो है संस्कृत जो है कुछ है अन्य किताबों में जो है 2600 से 1900 ईसा पूर्व जो है बताया जाता है, लेकिन मैंने जो बताया है तेईस सौ पचास, तेईस सौ पचास बीसी जो है ये दोस्तों आप लोगों के एनसीईआरटी के बुक में है, स्टैंडर्ड है, ठीक है, इसीलिए मैंने इसको लिया है, ठीक है। और ये 1900 जो है इसको लोग एनसीईआरटी की बुक में दिया है 1750 बीसी, मतलब ईसा पूर्व, ठीक है, इसलिए मैंने जो है ये लिखा है, ठीक है। तो ये कुछ लोग इसको मानते हैं, ठीक है, इसको हड़प्पा की संस्कृत भी कहा जाता है, ये हम लोग तो इसको सिंधु घाटी की सभ्यता जानते ही हैं, ठीक है, बाकी संस्कृतियों से ये अलग है, ठीक है। पहला स्थान जो था दोस्तों ये जो है हड़प्पा ही था, ठीक है, हड़प्पा ही था पहला स्थान था, ठीक है। और दोस्तों ये जो है सबसे स्टार्टिंग में जो है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के पहले महानिदेशक जो है अलेक्जेंडर कनिंघम, ठीक है, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग है दोस्तों। सबसे पहले जो है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के पहले महानिदेशक जो थे अलेक्जेंडर कनिंघम, इन्होंने ही सबसे पहले जो है सिंधु घाटी की सभ्यता को जो है खोजा था, ठीक है दोस्तों, इसीलिए इनको जो है भारतीय पुरातत्व का जो है जनक भी माना जाता है, ठीक है, भारतीय पुरातत्व का इन्हें जनक भी माना जाता है, ठीक है दोस्तों। तो ये जो है आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। वैसे भी मैं आखिरी में जो है जब ये चैप्टर जो है ख़त्म हो जाएगा तो मैं आप लोगों के लिए जो है एक इम्पॉर्टेंट वीडियो लेकर आऊँगा, जिसमें जो है मेन मेन क्वेश्चंस जो हैं उनको जो मैं आपके सामने रखूँगा, ठीक है। तो आगे अब हम लोग बढ़ते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इसमें जो है मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो हम लोगों की सभ्यता थी सिंधु घाटी सभ्यता थी, ये जो है कुछ नदियां थी उनके किनारे जो है ये हुआ था, ठीक है। तो <clears throat> इसमें जो है सिंध सिंधु नदी थी, ठीक है, रावी, सतलज, ब्यास और ठीक है चिनाब, ये कुछ नदियां थी, ठीक है, जो इस समय जो है आप लोगों के सामने जो है दिख रही हैं, ठीक है।
ये कुछ नदियाँ थी, ठीक है दोस्तों। और आप लोग इसमें जो है भारत का नक्शा तो देख ही रहे होंगे, ठीक है। और दोस्तों एक और मेन इंपॉर्टेंट थिंग मैं बता दूं दोस्तों, जो इस समय का रिसेंट का सबसे आधुनिक जो है इस समय जो है खोजा गया है, जो खोजी गई साइट है दोस्तों। ये सब आप लोग समझ रहे हैं ना कि साइट मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये सब तो ये सब तो सब मिलाकर एक ही है, मतलब सिंधु घाटी की सभ्यता के ही नाम से जानी जाती है। लेकिन ये जो आज के लोग जो है पुरानी बातों को जान रहे हैं, कैसे जान रहे हैं, मतलब इसी खुदाई से जान रहे हैं, ठीक है। तो ये अलग-अलग तरीके की जो है साइटें अलग-अलग जगहों पर मिल रही हैं, जिसका नाम ये लोग जो है रख रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों रिसेंट की एक साइट है जो राखी गढ़ी है, ये अभी तक की सबसे बड़ी, ठीक है, सबसे बड़ी साइट है दोस्तों, सबसे बड़ी साइट है ये जो है अभी तक की है राखी गढ़ी, ठीक है। और दोस्तों राखी गढ़ी जो है ये सबसे बड़ी अभी तक की साइट है, ठीक है। अब इसके बाद में हम लोग जो है आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, ठीक है। इसमें हम लोग देख रहे हैं हड़प्पा स्थलों की खोज जो है, हड़प्पा की जो है खोज किसने की थी, दयाराम साहनी ने की थी, ठीक है दोस्तों। 1921 में जो है दयाराम साहनी ने की थी। ये दोस्तों कहाँ पर है, पंजाब पर है, पंजाब पंजाब में है, पाकिस्तान में, ठीक है। पंजाब जिले में है जो है ये दोस्तों, ये पाकिस्तान में है, ठीक है। हड़प्पा जो है हम लोगों का ये पाकिस्तान में है, ठीक है, पंजाब जिले में है, ठीक है। मोहनजोदड़ो की खोज जो है आर डी बनर्जी ने किया था, यह लरकाना जिले में है, ये भी पाकिस्तान में है, ठीक है दोस्तों। सिटी जो है, सिटी जो है एक साइट है, इसको जो है दो नाम से जो है डिवाइड कर दिया गया है, दो नामों से विभाजित कर दिया गया है, पश्चिमी, ठीक है, सिटी को गढ़ पश्चिम और लोअर टाउन जो है पूर्व में विभाजित कर दिया गया है, ठीक है दोस्तों। ये हम लोगों की साइट है। और इसके आगे बढ़ते हैं हम लोग। उस समय क्या हुआ था, लाल मिट्टी के बर्तनों को काले रंग में डिजाइन के साथ चित्रित किया गया था, ठीक है। जो हम लोगों को सभ्यता में जो है मिल रही हैं चीज़ें, उसमें से हम लोगों को ये पता चलता है कि लाल मिट्टी के बर्तनों को काले रंग के डिजाइन के साथ चित्रित किया गया था, ठीक है। अभी मैं आप लोगों को आगे दिखाऊंगा, ठीक है। Stone wet seals, special bead, copper tools, long stone blade, ये सब चीज़ें उस समय जो है मौजूद थी। तांबा, कांस, चांदी, सोना मौजूद था, ठीक है, ये सब चीज़ें मौजूद थी, ठीक है दोस्तों। कृत्रिम रूप से निर्मित मृदपात्र था, ठीक है, मतलब अपने हाथों से वो लोग बनाए हुए बर्तन थे, ठीक है।
हस्तशिल्प के लिए विशेषज्ञ, मतलब उन लोगों के लिए, उन लोगों के पास जो है हस्तशिल्प के जो है विशेष लोग थे, जो लोग मतलब अच्छे से बर्तन जो है बना लेते थे, ठीक है, कच्चे माल का आयात भी करते थे। सोचिए दोस्तों वो लोग जो है कितने आगे थे, मतलब हमारे पूर्वज जो थे वो कितने आगे थे, मतलब कितना सब जानते थे, ठीक है। मतलब कि कच्चे माल का आयात मतलब इंपोर्ट और एक्सपोर्ट भी करते थे, ठीक है, बर्तन बना लेते थे। अभी आप लोग देखेंगे तो आप लोगों को जो है विश्वास नहीं होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए ये है दोस्तों हड़प्पाई मृद भांड, ठीक है, जो हड़प्पा की सभ्यता में जो है, जो हड़प्पा से मतलब खुदाई पर जो है मिला है दोस्तों। ये देख रहे हैं आप लोग मिट्टी के बर्तन कितने मतलब किस तरीके से जो है ये डिजाइन इस पर बनाए गए हैं, ठीक है। हड़प्पाई सीलें, ठीक है, ये हड़प्पा में जो है प्राप्त हुई सीलें हैं, मतलब मोहरें हैं जो उस समय वो लोग जो है अपने रुपए पैसे के तरीके से जो है यूज करते थे। एक चीज़ मैं भूल गया हूँ दोस्तों, पीछे मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। हाँ, यहाँ पर आप लोग देखे होंगे कि हम लोग जो है दो चीज़ें नहीं देख रहे। देखे तांबा, कांसा, चांदी, सोना, यहाँ पर आप लोग जो है लोहा, लोहा नहीं देख रहे हैं। इसका मतलब दोस्तों कि लोहा उस समय जो है नहीं उपलब्ध था। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग है, ठीक है दोस्तों, लोहा उस समय उपलब्ध नहीं था, ठीक है। और एक चीज़ दोस्तों अभी आगे आप लोग देखेंगे घोड़ा, ठीक है, घोड़ा जो है घोड़े का यूज वो लोग नहीं करते थे, ठीक है। अभी आप लोग आगे देखेंगे, ठीक है, आगे आइए बढ़ते हैं। यहाँ से आप लोग देख रहे हैं हल का उपयोग किया गया था, ठीक है, क्योंकि हल के जो है वहाँ पर जो है हम लोगों के जो है सबूत मिले हैं, हम लोग जो है उसको देखे हैं। और ये जो है वहाँ पर जो है एक डिजाइन बना हुआ जो है एक ये हल चलाता हुआ जो है किसान, देखिए आप लोग देख रहे हैं, ये सब वहीं से मिला है, ठीक है। शवों को लकड़ी के ताबूतों में दफन किया गया था, लेकिन बाद के चरणों के दौरान एच समरूपता संस्कृति विकसित हुई, जहां शवों को चित्रित दफन कलशों में दफनाया गया था, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ से आप लोग समझ रहे होंगे कि पहले जो है शवों को लकड़ी के ताबूतों में दफन किया जाता था, उसके बाद में जो है जो मिट्टी के बर्तन बने होते थे, बड़े-बड़े कलश बने होते थे, डिजाइन किए होते थे, ठीक है, चित्रित जो थे उसमें जो है दफन किया जाने लगा था, ठीक है। और एक चीज़ बता दूं दोस्तों, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है दोस्तों, कि ये सब चीज़ें जो है हम लोग कैसे पता करते हैं कि कितनी पुरानी है ये सब चीज़ें। तो दोस्तों एक कार्बन बारह सी ट्वेल्व, ठीक है, कार्बन बारह जो होता है इसी से जो है हम लोग पता करते हैं, ठीक है, पुरानी वस्तुओं का जो है समय जो है पता करते हैं, ठीक है।
आगे हम लोग देखते हैं, गन्ने की खेती नहीं की जाती थी, ठीक है। घोड़े लोहे का उपयोग नहीं किया जाता था। देख देख रहे हैं ना आप लोग, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ठीक है दोस्तों। गन्ने की खेती नहीं की जाती थी, घोड़े लोहे का उपयोग नहीं किया जाता था, ठीक है, उपयोग नहीं किया जाता था, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं, ये है हड़प्पा, ठीक है। हड़प्पा में दोस्तों पत्थरों की बनी मोहरें मिली हैं। हड़प्पा के बारे में अभी हम लोगों ने थोड़ा सा देखा है, पत्थरों की बनी मोहरें मिली हैं, ठीक है। रावी नदी के तट पर बाहर की ओर एक गढ़, ठीक है, रावी नदी के तट पर जो है बाहर की ओर एक गढ़ मिला है, ठीक है। मोहनजोदड़ो, अब हम लोग मोहनजोदड़ो ये देख रहे हैं आप लोग जो है मोहनजोदड़ो के बारे में। ग्रेट बाथ मिला है, great granary, dancing girl, man with beard, curtain, assembly hall, ये सब चीज़ें दोस्तों हम लोगों को देखने को मिली हैं, ठीक है। खुदाई में हम लोगों को ये सब देखने को मिली हैं, ठीक है। मोहनजोदड़ो में आप लोग देख रहे होंगे डांसिंग गर्ल ये है मिली है दोस्तों। ये मैन विथ बियर्ड मतलब दाढ़ी वाला जो है आदमी मिला है, इसको जो है पुरोहित राजा या मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो में मिला है, इसको पुरोहित या राजा जो है हम लोग बोलते रहे होंगे उस समय, ठीक है दोस्तों। मोहनजोदड़ो शब्द का अर्थ जो है मृतकों का पर्वत है, ठीक है। अभी मैंने आप लोगों को बताया कि ये सब नाम जो है हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, ये सब जो है हम लोग रखे हैं, मतलब जब हम लोग जो है इसको इसकी जो है खुदाई कर रहे हैं, ठीक है। पहले तो इसका सब मिलाकर एक ही नाम था, सिंधु घाटी की सभ्यता, ठीक है। तो उसके बाद में दोस्तों माना गया कि बाढ़ या आक्रामक से विनाश हुआ, ठीक है। विनाश क्रमिक नहीं था, मतलब स्टेप बाय स्टेप जो है इस सभ्यता का विनाश नहीं हुआ, इसका जो है अनुमान लगाया जाता है, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं और देखते हैं। अभी मैंने बताया दोस्तों कि जो है ये ग्रेट बाथ मतलब कि बृहद स्नानागार जो है मिला है, ठीक है दोस्तों। ये देख रहे हैं आप लोग, ये बाथ है, ये स्नानागार है जहाँ लोग जो है नहाते थे, ठीक है। तो <clears throat> आज के समय के जो लोग जो है दोस्तों बाथ टब का या नहाने वाले टब का यूज करते हैं, वो लोग जो है अपने आप को इतना बुद्धिमान नहीं समझना चाहिए उनको, क्योंकि हमारे पूर्वज ही खुद जो है पहले इतने बुद्धिमान थे। देख रहे हैं कि वो लोग खुद जो है ये सब बनाए थे, ठीक है। ये इतिहास जानने के बाद हम लोगों को ये समझ में आता है कि हम लोग जो है अभी अपने पूर्वजों से कितना आगे बढ़ पाए हैं, ठीक है, कितना आगे बढ़े हैं, ठीक है। वैसे तो आगे बढ़ ही गए हैं, आप लोग देख रहे होंगे कि अब हम लोग कहाँ तक जो है चंद्रमा मंगल तक सब पहुँच रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये इतिहास जो है जानना बहुत ज़रूरी। और एक चीज़ दोस्तों, ये जो ग्रेट बाथ है इसके बीच में एक कुआँ भी देखने को मिला है, ठीक है, एक कुआँ देखने को मिला है बीचों बीच में, जहाँ से ये लोग जो है दोस्तों नहाने के लिए पानी निकालते रहे होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
अब जो है चन्हूदारो, ठीक है, चन्हूदारो के बारे में पढ़ रहे हैं। सिंधु घाटी का सिंधु घाटी का तट जो है, सिंधु नदी का तट जो है, वहाँ पर जो है गोपाल मजूमदार और मैके द्वारा जो है उन्नीस सौ इकतीस द्वारा खोदा गया, खोजा गया है ये चन्हूदारो। पूर्व हड़प्पा संस्कृत, झंगर संस्कृत और झूकर संस्कृत, ये जो है उस उस समय की जो है संस्कृत थी, मतलब कल्चर था, ठीक है दोस्तों। ये जो है चन्हूदारो एक साइट है जो है सिंधु नदी के किनारे जो है मिला है। और इसको किसने, इसको किन किन लोगों ने जो है पता किया है, तो गोपाल मजूमदार और मैके ने, ठीक है दोस्तों। एक अन्य साइट है कालीबंगा है, राजगृह में घग्गर नदी के किनारे जो है एक घोष द्वारा जो है खोजा गया है उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों देख रहे हैं आप लोग क्या मिला है, फायर अल्टर्स मिले हैं, ऊँट की हड्डियाँ मिले हैं, घोड़ों के अवशेष, मतलब घोड़ा के अवशेष। भले ही सिंधु घाटी के लोग घोड़ों का उपयोग नहीं करते थे, लेकिन जो है घोड़े के जो है अवशेष मिले हैं, ठीक है, घोड़े के अवशेष मिले हैं, ठीक है। सिंधु साम्राज्य की तीसरी राजधानी के रूप में भी इसे माना जाता था, ठीक है। सिंधु साम्राज्य मतलब सिंधु घाटी सभ्यता की तीसरी राजधानी के रूप में भी जो है कालीबंगा को माना जाता था, ठीक है। आप लोग जो है इसको ध्यान में रखेंगे, क्वेश्चन आ सकता है कि जो है सिंधु घाटी सभ्यता की तीसरी राजधानी जो है किसे कहते थे, तो इसका आंसर क्या होगा, कालीबंगा, ठीक है, ठीक है दोस्तों, कालीबंगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों यहाँ से। इसके बाद में हम लोग देखते हैं भोगवा नदी के पास जो है गुजरात में, देखिए दोस्तों गुजरात में भी जो है साइट मिली है। अभी मैं आप लोगों को जो है बहुत मतलब स्पेशल थिंग्स जो दिखाऊंगा जो वो लोग पहले जो है यूज करते थे, ठीक है। देख आप लोग उसको समझ देख कर ये नहीं विश्वास करेंगे कि क्या हमारे पूर्वज जो है इतने बुद्धिमान थे, ठीक है, आप लोगों को विश्वास नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। तो लोथल जो है एक साइट है भोगवा नदी के पास में जो है गुजरात में, एस आर राव द्वारा जो है उन्नीस सौ सत्तावन द्वारा खोजा गया है, ठीक है। साबरमती की सहायक नदी के किनारे जो है यह है, ठीक है। अग्निवेदी अग्निवेदिकाएं वहाँ पर मिली हैं दोस्तों, भंडार गृह मिला है, डाक यार्ड और नज़दीकी बंदरगाह, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, ठीक है दोस्तों। मतलब कि हमारे पूर्वज जो है, अभी मैंने क्या बताया था कि वो लोग जो है आयात और निर्यात भी करते थे, यहाँ से जो है प्रूफ मिलता है, ठीक है दोस्तों, यहाँ से प्रूफ मिलता है कि वो लोग जो है बंदरगाह भी बनाए थे, ठीक है। दोहरा दफन भी मिलने लगा था दोस्तों।
चावल के छिलके मिलने लगे थे और हाउस में फ्रंट एंट्रेंस जो है अपवाद था, मतलब कि वो लोग घर में जो है पहले घर में अंदर जाने के लिए पहले जो है वो साइड से जो है, साइड से दोस्तों वो लोग जाते थे, लेकिन जो है फ्रंट एंट्रेंस मतलब कि आगे से जाने का जो एक मिला था वो जो है अपवाद मिला था, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ से जो है हम लोग देख चुके हैं। हाँ, एक चीज़ और मैं बता दूं कि वो लोग जो है पहले सबसे ज़्यादा जौ, जौ और गेहूं, गेहूं का जो है प्रयोग करते थे। और यहाँ पर जो है गुजरात की जो ये साइट है यहाँ पर जो है चावल के छिलके मिले हैं, जिससे पता चलता है बाद में कि यहाँ के लोग जो है जो यहाँ रहते थे वो लोग जो है चावल का यूज करते थे, ठीक है। इसके आगे है दोस्तों रोपड़। रोपड़ एक साइट है, सतलज नदी, नदी के किनारे बसा है पंजाब में, ठीक है। ये वाई डी शर्मा द्वारा खोजा गया है 1955 में, ठीक है। कुत्तों और इंसानों के साथ दफन, ठीक है। यहाँ हम लोग क्या देखते हैं दोस्तों, कु-, कुत्ते और इंसान दोनों लोगों को जो है एक साथ में दफनाया गया है। तो दोस्तों ये भी एक उन लोगों की संस्कृति रही होगी, वो लोग जो है पहले जो है जानवरों और पशुओं से और पक्षियों से, मतलब कि नेचर से, ठीक है, प्रकृति से, प्रकृति से जो है वो लोग ज़्यादा प्रेम करते थे, ठीक है दोस्तों। और वैसे भी कुत्ता जो है वफादार होता है, ठीक है, आप लोग जानते हैं। तो वो लोग जो है इस तरीके से नेचर से मतलब प्रकृति से प्रेम करते थे। आगे हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ से जो है आप लोग देख रहे हैं दोस्तों जो गुजरात की साइट है वहाँ पर डाक यार्ड, ठीक है। ये चित्र देखकर आप लोग देख सकते हैं कि मतलब कितना ज़बरदस्त है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है बंदरगाह बने थे जिसके थ्रू वो लोग जो है, यहाँ आप देख रहे होंगे, ठीक है, जिसके थ्रू वो लोग जो है आयात और निर्यात करते थे वस्तुओं का। तो आप लोग सोच सकते हैं कि हमारे पूर्वज जो है कितने डेवलप्ड थे, कि मतलब कितने आगे बढ़ चुके थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बनवाली, ठीक है, बनवाली एक साइट है जो सरस्वती नदी के तट पर है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आप लोग देख रहे हैं जौ की खेती यहाँ पर मिलती है, ठीक है। और धौलावीरा एक साइट है, राखी गढ़ी की खोज तक भारत में सबसे बड़ी साइट ये थी, ठीक है दोस्तों। मैंने क्या बताया कि इस समय जो है सबसे बड़ी साइट जो है खोज में आई है वो क्या है, राखी गढ़ी, राखी गढ़ी, ठीक है दोस्तों। लेकिन राखी गढ़ी ये इस समय नंबर वन पर सबसे बड़ी साइट है, ठीक है दोस्तों। लेकिन इसके पहले सबसे बड़ी साइट कौन थी, धौलावीरा, ठीक है, धौलावीरा, धोलावीरा जो है, धोलावीरा जो है सबसे बड़ी साइट थी, ठीक है, उस समय दोस्तों, ठीक है। अब किस समय, अब ये जो है सेकंड नंबर पर आ गई है, ठीक है। खादिर बेट कच्छ के रण गुजरात में स्थित है, ठीक है, ये गुजरात में है। ये धौलावीरा जो है रविंद्र सिंह ने जो है इसको खोजा है, ठीक है, 1990 में, ठीक है। तीन भाग समारोह के लिए बड़ा खुला क्षेत्र, इसमें क्या मिला है दोस्तों, देख रहे हैं आप लोग। समारोह मतलब जिसके बारे में हम लोग सोच भी नहीं सकते हैं कि हमारे पूर्वज भी जो है समारोह मनाते थे। जैसे हम लोग मतलब बर्थडे मैरिज ये सब जो है, तो वो लोग भी जैसे कोई त्यौहार या समारोह फंक्शन होता था तो वो लोग भी जो है मनाते थे, ठीक है। तो वहाँ पर जो है ये सब चीज़ें मिली हैं, खुला क्षेत्र मिला है, तीन भाग मिले हैं, ठीक है। हड़प्पा लिपि के बड़े अक्षर जो है साइन बोर्ड पर जो है मिले हैं, ठीक है। मतलब उस समय वो लोग भी लिखते पढ़ते रहे होंगे, ठीक है। तो वो सब चीज़ें भी जो है लिपि उन लोगों की जो रही होगी, ये सब चीज़ें भी देखने को मिली हैं, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। ये जो है धौलावीरा की जो है साइट है, धौलावीरा की साइट जो है दोस्तों, धौलावीरा की साइट पर जो है ये सब चीज़ें जो है उपलब्ध थी, ठीक है। तो ये जो है मेन यहाँ पर जो है ये साइट थी, ठीक है। मतलब ये पूरी साइट है लेकिन इस तरीके से थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। सिंधु घाटी का धर्म, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग है, ठीक है, जानना हम लोगों के लिए, ठीक है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग है हम लोगों के लिए जानना, ठीक है। पशुपति महादेव या प्रोटो शिवा की पूजा करते थे वो लोग, देवी माँ की पूजा करते थे, ठीक है। प्रकृति की पूजा करते थे, नेचर जैसा कि मैंने बताया, पशुओं की पूजा करते थे, प्रकृति में मतलब पशु और ये सब पेड़ पौधे सब आ गए, ठीक है। गेंड़ा, कबूतर, पीपल, पीपल का पेड़ जो हम लोग इस समय पूजा करते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि हम लोग बहुत आगे बढ़ गए हैं, ठीक है। थोड़ा सोचते हैं, मतलब हमारे पूर्वज भी जो है पीपल का जो है पूजा करते थे, आग की पूजा करते थे, अग्नि को मतलब देवता मानते थे, ठीक है। वही हम लोग भी कर रहे हैं। ताबीज जो है, ताबीज जो है उस समय भी थी, ठीक है। मूर्ति पूजा का अभ्यास किया गया, ठीक है। मूर्ति पूजा का अभ्यास किया गया और यहाँ ब्रैकेट में लिखा आर्यों की विशेषता नहीं, मतलब आर्य जो है बाद में आए थे, ठीक है दोस्तों। उसके पहले ही हम लोगों के पूर्वज जो है मूर्ति की पूजा करते थे, ठीक है, मूर्ति पूजा करते थे। तो इसको हम लोग ये नहीं कह सकते हैं कि जो आर्य जो है वो आए तो उन्होंने हम लोगों को ये सिखाए या कुछ भी। हमारे पूर्वज जो थे वो पहले से ही जो जो है मूर्ति की पूजा करते थे, ठीक है। मंदिरों का निर्माण नहीं किया गया था, ठीक है, मंदिरों का निर्माण नहीं था।
अब यहाँ पर एक और मोस्ट थिंग, ठीक है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग ये है, हिंदू धार्मिक प्रथाओं में समानता। इसको हम लोग किस तरीके से ले सकते हैं, हिंदू धार्मिक प्रथाओं में समानता। दोस्तों मैंने आप लोगों को पहले ही बताया कि पहले सिंधु घाटी की जो सभ्यता थी वो जो है एक सभ्यता थी, मतलब एक कल्चर था, ठीक है। वो पहले कोई धर्म नहीं था, ठीक है, पहले वो कोई धर्म नहीं था। और ये अलग बात है कि जो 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 वो हमारे पूर्वज करते थे उन्हीं चीज़ों को जो है आज के लोग, मतलब हिंदू धर्म के लोग जो है उसको अपना लिए हैं, ठीक है। हिंदू धर्म के लोग जो है उसको अपना लिए हैं, ठीक है। लेकिन उस समय कोई भी धर्म नहीं था, वो एक कल्चर था, ठीक है। और हिंदू उनको इसलिए बोलते थे क्योंकि सिंधु घाट, सिंधु घाटी या सिंधु नदी के किनारे वो लोग थे, ठीक है। सिंधु घाटी की सभ्यता बोला जाता था, ठीक है। कोई जाति व्यवस्था नहीं थी, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, कोई भी जाति व्यवस्था नहीं थी, ठीक है। तो ये जो ये जो लाइन है हिंदू धार्मिक प्रथाओं में समानता, ये तो हिंदू धर्म के लोग जो है बाद में उस कल्चर को या उस सभ्यता को अपना लिए हैं और कुछ लोग जो है इसको जो है एक धर्म का नाम दे दिए हैं, ठीक है। पहले वहाँ पर धर्म नहीं था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये देखिए दोस्तों, कैसे हम लोगों को पता चलता है कि वो लोग जो है मूर्ति की पूजा करते थे या मूर्ति पूजा का अभ्यास किया गया, या हम लोग कैसे मानते हैं कि जो जो मूर्ति है या वो लोग शिवा की पूजा करते या शिव की पूजा करते थे। तो दोस्तों एक उन लोगों के पास में जो है ये वहाँ से जो है एक ये मिला है जिसमें जो है एक व्यक्ति बना है, ठीक है। एक व्यक्ति का जो है चित्र बनाए हैं वो लोग और इसमें जो है उसके सिर पर जो है मुकुट है उनके सिर पर, ठीक है। और उनके चारों तरफ जो है देख रहे हैं आप लोग जो है जानवर जो है दिख रहे हैं, ठीक है। तो इस चीज़ से जो है हम लोग अनुमान लगाते हैं, हम लोग जानते हैं कि एक ही देवी देवता हैं जिनके चारों तरफ जो है सांप बिच्छू ये सब जो है घूमते रहते हैं, भूत प्रेत। तो वो कौन है? वो हैं हमारे शिव जी, ठीक है, वो हैं शिवा, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों को पता चलता है कि वो जो है शिवा की पूजा करते थे, ठीक है। और वहाँ से एक और मूर्ति मिली है दोस्तों, यह है जिसको जो है हम लोग बोलते हैं मातृ देवी की मूर्ति, ठीक है। वो लोग भी इसको पहले मातृ देवी की मूर्ति ही मानते होंगे। और एक चीज़ बता दें कि उन लोगों का जो समय था, उन लोगों के समय में जो है परिवार जो होता था वो मातृ सत्तात्मक होता था, ठीक है, मातृ सत्तात्मक, ठीक है। मतलब कि वहाँ पर जो है माता का जो है, माता का सब जो है चलता था, ठीक है, राज चलता था, ठीक है दोस्तों। मतलब घर में जो लेडीज होती थी उनका, ठीक है। इस तरीके से जो हम लोगों के पूर्वज थे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
सिंधु घाटी समाज और संस्कृति, ठीक है। अब इन लोगों का जो है समाज और संस्कृति के बारे में, वजन और माप की व्यवस्थित विधि थी, मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, ठीक है दोस्तों। यहाँ से हम लोगों को ये पता चलना चाहिए कि हम लोगों के पूर्वज कितने आगे, मतलब कितने आगे तक थे, कितने विकसित थे, ठीक है। वहाँ पर जो है वो लोग वजन को मापने के लिए भी व्यवस्था किए थे, मतलब कि सोलह सोलह के गुणक में था जो है वो लोग वजन मापते थे, ठीक है। चित्रात्मक लिपि भी थी, ठीक है। पुरुषों और महिलाओं को समान दर्जा, ये भी एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। वहाँ पर पुरुषों और महिलाओं को जो है समान दर्जा था, मतलब जो काम जो है पुरुष कर सकते थे वही काम जो है महिलाएं भी कर सकती थी उस समय, ठीक है। आर्थिक असमानता थी, ये चीज़ है चीज़ है दोस्तों। <clears throat> उस समय आर्थिक असमानता थी, मतलब सभी लोगों के पास जो है समान तरीके से जो है पैसे नहीं होते थे, ठीक है। उन लोगों का काम क्या था दोस्तों, कपड़ा, कताई, बुनाई, ये सब वो लोग काम करते थे। तीन प्रकार से जो है वो लोग किसी का जो है किसी के मरने पर जो है दाह संस्कार करते थे, ठीक है दोस्तों। तो वो ये था, दफनाते थे और उसके बाद में जलाते थे और पोस्ट शमशान मतलब शमशान में भी ले जाते थे, ठीक है। हालांकि दफनाना आम था, ठीक है, मतलब कि दफनाना उस समय जो है आम बात थी, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से हम लोगों का एनिशियंट हिस्ट्री है, मतलब प्राचीन इतिहास है जो हम लोगों के पूर्वज जो है करते थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सिंधु घाटी की सभ्यता के पतन की वजह, ठीक है। सिंधु घाटी जो है ये सभ्यता जो है कैसे नष्ट हो गई दोस्तों, इसके बारे में जो है यहाँ हम लोग जानते हैं। सटीक कारण अभी भी अज्ञा अज्ञात है, मतलब सटीक कारण जो है, मतलब कि मेन कारण जो था वो जो है अभी भी नहीं पता है किसी को, ठीक है। कमज़ोर मानसून सिंधु घाटी सभ्यता के पतन का कारण हो सकता है, मतलब ये अनुमान लगाया गया है कि हो सकता है उस समय कमज़ोर मानसून रहा हो, ठीक है। मानसून अलग-अलग तरीके के रह रहे हो जिससे वो लोग नहीं, नहीं रह पाए हों। शहर के जीवन को बनाए रखने के लिए सिंधु घाटी के शासकों की शक्ति के नुकसान के साथ पर्यावरणीय परिवर्तन इसका कारण हो सकता है। मतलब जो है हो सकता है वहाँ पर जो शासक रहते हों वो लोग जो है उन पर जो है कड़ाई करते हों, जो मतलब वो हमारे ही सभ्यता के जो लोग थे, मतलब सिंधु घाटी की सभ्यता के, वहाँ भी उस समय हो सकता है राजा ये सब ये सब लोग रहते हों, ये अनुमान है। तो उनकी शक्ति का हो सकता है ये परिणाम हो, या पर्यावरण जो है या मानसून जो है उन लोगों के उसमें ना रहा हो, ठीक है, उन लोगों के पक्ष में न रहा हो, ठीक है। जनसंख्या को बनाए रखने के लिए संसाधन की कमी हो सकती है, ये भी एक कारण हो सकता है। अनुमान लगाया गया कि हो सकता है जनसंख्या को बनाए रखने के लिए जो है संसाधन ना रहे हों, मतलब कि खाने पीने की वस्तुएं ना रही हों, जिसके कारण जो है दक्षिण भारत की ओर जो है लोग चले गए थे। लेकिन दोस्तों ये सब केवल अनुमान है, जिसको जो है हम लोग पूरी तरीके से सत्य नहीं कह सकते हैं। आगे जो है कुछ अच्छे अनुमान हैं जिनको हम लोग देखते हैं, ठीक है। ये सब लोग जो है अनुमान लगाए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये है दोस्तों कुछ इम्पोर्टेंट अनुमान, ठीक है, जिसके बारे में हम लोग थोड़ा डिटेल से पढ़ते हैं। <clears throat> एक अनुमान है दोस्तों आर्यन का आक्रमण, जैसा कि हम लोग अभी बाद में पढ़ेंगे, ठीक है, अगले लेक्चर में, कि आर्य जो है अपने देश में आए थे। तो कुछ लोग जो है ये भी अनुमान लगा रहे हैं, मतलब मोर्टिमर व्हीलर एक थे, उन्होंने जो है ये अनुमान लगाया कि हो सकता है आर्य लोग जो आए हों वो लोग जो है सिंधु घाटी के लोगों पर आक्रमण किए हों, जिससे ये लोग जो है नहीं रह पाए हों, ठीक है। लेकिन दोस्तों इसको जो है उतना सही नहीं माना जाता है, ठीक है, क्योंकि क्योंकि अपने यहाँ की सिंधु सभ्यता के जो लोग थे वो पहले से इतने डेवलप्ड थे, ठीक है, इतने डेवलप्ड थे, ठीक है। तो इन लोगों के पास जो है सभी चीज़ों का ज्ञान था, तो ये जो है उतना अच्छा जो है सटीक अनुमान नहीं है, ठीक है दोस्तों। उन लोगों को जो है सभी चीज़ों का ज्ञान था, मतलब अधिकतर चीज़ों का ज्ञान था, ठीक है, तो उनको जो है कोई हरा पाए ये जो है संभव नहीं था, ठीक है। अगला जो है अनुमान है दोस्तों टेक्नो मूवमेंट, टेक, टेक्टोनिक मूवमेंट, ठीक है, टेक्टोनिक मूवमेंट या फ्लड, ठीक है। तो ये जो है दूसरा अनुमान है दोस्तों, फ्लड मतलब कि बाढ़, ठीक है, कि हो सकता है बाढ़ आ गई हो जिसकी वजह से जो है उन लोगों का जो है विनाश हो गया हो, मतलब वो लोग जो है उन, क्योंकि वो लोग नदियों के किनारे ही रहते थे, तो हो सकता है उनके घर और सब लोग जो है नदी में बह गए हों, हो सकता है बाढ़ आ गई हो, जिस वजह से जो है सिंधु घाटी की सभ्यता का विनाश हो गया हो। यह एक अनुमान है दोस्तों। ये मोस्ट मतलब ये सबसे सही माना जाने वाला अनुमान है दोस्तों, ये फ्लड वाला जो है। और एक अनुमान है, इसको देखते हैं, सिंधु नदी का मार्ग परिवर्तन, मतलब सिंधु नदी ने अपना रास्ता बदल लिया हो, मतलब कि जैसे पहले इधर से जाती रही हो, ये लोग यहाँ रहते हो, बाद में नदी जो है इधर से रास्ता अपना बना ली हो, ठीक है, तो ऐसा भी हो सकता है। लेकिन दोस्तों ये भी अनुमान इतना सही नहीं माना जाता है, ये ये भी गलत माना जाता है, क्योंकि अगर जो सिंधु घाटी ने अपना मार्ग जो है बदल लिया होता तो दोस्तों ये पूरी की पूरी सभ्यता जो है नष्ट हो गई होती और हम लोगों को कुछ भी नहीं मिलता, ठीक है दोस्तों। हम लोगों को खुदाई में जो है कुछ भी नहीं मिलता, मतलब वो सब लोग बह गए होते, ठीक है, और यहाँ नहीं मिलता, ठीक है। तो ये भी उतना अच्छा जो है अनुमान नहीं है, इसलिए ये दूसरा वाला अनुमान जो है ज़्यादा सही माना जाता है कि बाढ़ आ गई हो, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से हम लोगों ने जो है सिंधु घाटी की सभ्यता को जो है पढ़ लिया है, ठीक है। सिंधु घाटी की सभ्यता पढ़ लिया है, जैसा कि हम लोगों ने अभी जो है यहाँ पर बताया था, जाना था, ठीक है। यह है हम लोगों की सिंधु घाटी की सभ्यता, ठीक है। अब यहाँ इसके बाद में ये बीच वाला जो ईयर है दोस्तों, बीच वाला जो है समय है, यहाँ पर जो है जब हमारी सिंधु घाटी की सभ्यता नष्ट हो गई थी तो यहाँ पर कोई नहीं रह रहा था, मतलब इतने समय में जो है कोई नहीं रह रहा था। आर्य जो है, आर्य जो थे वो लोग जो है 1500 बीसी या 1500 ईसा पूर्व में जो है आए थे, ठीक है। तो इसको जो है दोस्तों हम लोग अगले लेक्चर में पढ़ेंगे, आर्यों का आगमन। उम्मीद है आप लोगों को ये जो है बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट है दोस्तों तो आप लोग जो है कमेंट सेक्शन में उसको पूछ सकते हैं, या और अधिक जानकारी या कुछ भी जानकारी चाहते हैं तो दोस्तों उसको भी कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है, समझ में आया है, तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को जो है लाइक करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और दोस्तों अपने दो, दोस्तों के साथ में इसको जो है शेयर करिए, ठीक है। शेयर करिए जिससे हम लोगों का जो है, हम लोगों का भी थोड़ा सा फ़ायदा हो और हम लोगों का मेहनत का जो है फल मिले, ठीक है दोस्तों। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।